जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Agri journey में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जो आरक्षण के बारे में, जो हमारा OBC SC ST WS इनका आरक्षण है, कितने कितने परसेंट लागू हो रहा है। तो इसके बारे में दोस्तों आज हम विस्तार से जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं कि कितने परसेंट आरक्षण लागू हो रहा है, है ना। तो इसके बारे में पूरे विस्तार से आपको जानकारी देंगे कि कितने कितने परसेंट आरक्षण लागू हो रहा है, EWS के कितना परसेंट हो रहा है, SC के लिए कितना परसेंट हो रहा है, ST के लिए कितना परसेंट हो रहा है, EWS के कितना परसेंट हो रहा है, है ना। क्योंकि जो SC ST का इनके में थोड़ी बदलाव हुए हैं, एक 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 दो पॉइंट का इनमें बदलाव हुआ है, तो इनके बारे में दोस्तों हम आपको जानकारी देंगे कि EWS का और SC ST के कितने परसेंट आरक्षण इस बार जो परीक्षा भर्तियाँ हुई हैं या परीक्षा हुए हैं इनके बारे में कितना परसेंट आरक्षण लागू हो रहा है या हो भी रहा है या नहीं हो रहा है, है ना। कि ऐसा गवर्न कि इस जो स्टेट जो स्टेट लेवल के एग्ज़ाम है उनमें हो रहा है नहीं हो रहा है, कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जॉब है उनमें हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो इसके बारे में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं कि और टोटल कितने परसेंट आरक्षण लागू हो रहा है, जो इस बार की भर्तियाँ आई हैं पहले कितने होता रहा है, तो इसके बारे में इस वीडियो से माध्यम से हम विस्तार से आपको जानकारी देंगे। तो बने रहें हमारे साथ। और दोस्तों प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज़ आप प्यार बरसाते हैं दोस्तों तो हमको मोटिवेशन मिलता है और अच्छा करने का, दोस्तों प्लीज़ बनाए रखें, है ना। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आपको दिख रहा होगा, ये आपको ये आपको दिख रहा होगा कि जो दोस्तों मध्य प्रदेश अनुसूचित जनजाति है, अनुसूचित मध्य प्रदेश में जो अनुसूचित जनजाति है, आपको दिख रहा होगा मध्य प्रदेश की जो मध्य प्रदेश की जो अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति अन्य पिछड़ा वर्ग OBC अनुसूचित जाति, तो जैसे कि आपको दिख रहा होगा इनका पंद्रह परसेंट, इक्कीस परसेंट, सत्ताईस परसेंट, है ना। तो दोस्तों पंद्रह परसेंट, इक्कीस परसेंट इन पर आरक्षण इस बार जो MP PAT होगा उसमें लागू हुआ। जबकि लेकिन दोस्तों आपको इस बात को ध्यान रखना होगा कि जो इसमें बदलाव हुआ है S C S T, S C और ST का है, जो SC ST का जो आरक्षण का पैटर्न है इनमें बदलाव हुआ है। तो जैसे कि आपको पता है कि SC का है तो SC का दोस्तों कितने परसेंट, इसमें पंद्रह परसेंट लिखा हुआ है, लेकिन जबकि लागू कितना हो रहा है, लागू हो रहा है सोलह परसेंट, है ना दोस्तों। लागू कितना हो रहा है सोलह परसेंट, इसमें लिखा कितना हुआ पंद्रह परसेंट, है ना। और जो अपना इक्कीस परसेंट, ये इक्कीस परसेंट लिखा हुआ है ST का, तो ये कितने किसका लिखा हुआ दोस्तों इक्कीस परसेंट ST का, लागू कितना हो रहा है बीस परसेंट, लागू हो रहा है बीस परसेंट, है ना। तो इस बात को आपको समझना पड़ेगा, पंद्रह इक्कीस, इसमें एक एक पॉइंट SC कैटेगरी में बढ़ा है, इसमें एक, एक पॉइंट घटा है, तो इसका सोलह परसेंट है और इसका बीस परसेंट है। जबकि OBC का तो आपको स्क्रीन में दिख रहा है कि OBC का कितना है, OBC का सत्ताईस परसेंट आरक्षण लागू होगा। जो भी भर्तियां होगी MP में, जो भी परीक्षा होगी उसमें सत्ताईस परसेंट आरक्षण ओबी वाल OBC वालों की जो सीट्स हैं वो रिजर्व रहेंगी। कितनी? सत्ताईस परसेंट, उसमें कोई भी नहीं घुस सकता। सत्ताईस परसेंट सीट OBC वालों की रिजर्व है, है ना। तो जैसे कि आपको पता है कि पहले कितने परसेंट आरक्षण लागू होता था, पहले सिक्सटी थ्री परसेंट पूरा जो रहता था वो नहीं, सिक्सटी नहीं सॉरी साठ परसेंट, कितना साठ परसेंट, है ना, जो आरक्षण था टोटल आरक्षण जोड़ा जाता तो कितने परसेंट लागू हो रहा था दोस्तों, तो दोस्तों साठ परसेंट आरक्षण पहले जो था वो लागू हो रहा था साठ परसेंट, है ना। और अब कितना टोटल, अब कितना लागू हो रहा है दोस्तों, तो अब दोस्तों जैसे कि आपको पता है अब अब seventy three percent seventy three percent total आरक्षण लागू हो रहा है। जो भी जॉब्स निकल रही हैं, जो भी उसमें आरक्षण के तहत seventy three percent seat reserve रहती हैं, सेवेंटी थ्री परसेंट बाकी जनरल कैटेगरी की रहती हैं। तो सेवेंटी थ्री परसेंट दोस्तों सीट रिजर्व रहती हैं। इसी में किस किस का सेवेंटी थ्री परसेंट में एस सी का भी है, एस टी का भी है, और दोस्तों तो अपना OBC का भी है, इसी में EWS का भी है, सबका इसी में दोस्तों तिहत्तर परसेंट में सबका टोटल आ रहा है। जो कि पहले कितना था, पहले जो कि साठ परसेंट था, है ना। तो इसी में ही सब में आरक्षण में दोस्तों आ रहे हैं, है ना, कि कितने परसेंट किस पर किस पर लागू हो रहा है। तो ये आरक्षण की बात दोस्तों अब आपको आपके मन से ये बात हट गई होगी कितना परसेंट पीएटी में लागू हो रहा है कि नहीं, सत्ताईस परसेंट। तो इस बार आपकी जो सत्ताईस परसेंट लागू हो रहा है तो मतलब आपका अधिकतर बच्चे अब आपको OBC के मिलने वाले हैं। जो एग्ज़ाम है mppat का, अधिकतर सीट्स OBC की हैं, सत्ताईस परसेंट बहुत होता है, सत्ताईस परसेंट, है ना। तो ये दोस्तों सत्ताईस परसेंट आरक्षण आपके लिए लागू हो रहा है। गवर्नमेंट ने ये बात की मंजूरी दे दी है कि हर स्टेट में अब लागू हो गया आपके लिए सत्ताईस परसेंट का आरक्षण। और जो कि जो गर्ल्स हैं, गर्ल्स का तो आपको पता है कि महिला उम्मीदवारों के लिए तैंतीस परसेंट हॉरिजॉन्टल आरक्षण रहेगा। यदि किसी श्रेणी में निर्धारित मापदंड के आधार पर तैंतीस परसेंट महिला ना हो तो उनके स्थान पर पुरुषों की पूर्ति की जाएगी। तो जो पुरुष हैं उनकी पूर्ति होगी। जैसे अगर महिला MP PAT में अगर तैंतीस परसेंट महिलाएं नहीं हुई, मतलब कि कम लड़कियां हुई, कम लड़कियां हुई तो उनके उनकी जगह फिर किनको, इनको उनकी जगह पे कौन, फिर बॉयज़ को, उनकी जगह पे बॉयज़ आ जाएंगे, है ना, उनकी जगह बॉयज़ को फिर वो दिया जाएगा। तो ये आपको ये भी महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनके बारे में आप, मैं आप इनकी लिंक आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो इनके बारे में आप जान लेना, है ना, कितने कितने परसेंट आरक्षण लागू हो रहा है, ये आपको दिख ही रहा है स्क्रीन पे, उसमें कोई बताने आपको तो <clears throat> ये भी आप कोई दिक्कत नहीं है। कोई दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि सर ये इसके और इसके बारे में दिक्कत है सर, आप इसके बारे में बताएं, है ना। तो कोई भी दिक्कत हो आप हमें कमेंट करके बताएं, आपको ज़रूर सॉल्यूशन मिलेगा, है ना, आपको कोई दिक्कत नहीं है। और जो एस सी एस टी का था, आपको पता है कि जो एस सी एस टी का था, एस सी एस टी का एक और मामला सुप्रीम कोर्ट में अटका हुआ है कि जो एस सी एस टी के प्रमोशन की बात चल रही थी, प्रमोशन कि जो आर जो प्रमोशन है वो प्रमोशन किस पे आरक्षण के आधार पर मिलना चाहिए, है ना, प्रमोशन के कार्य के आधार पर नहीं मिले इनको, प्रमोशन के कार्य के आधार पर नहीं मिलना चाहिए इनको, इनका प्रमोशन किसके आधार पर मिलना चाहिए, आरक्षण के आधार पर। अगर इनको प्रमोशन मिलता है तो उनके किसके आरक्षण के आधार पर, क्योंकि लोगों को अधिकतर ये बना हुआ है कि जो अधिकतर जो ऊंचे पद हैं, यानी है ना, जो अधिकतर ऊंचे पद हैं उन पर कौन, जो OBC, जो एस सी एस टी के हैं वो कम हैं। तो इसलिए दोस्तों सरकार इस बात पे अभी ये बात चल रही, सुप्रीम कोर्ट में अटका हुआ है केस कि जो प्रमोशन में आरक्षण लागू हो या ना हो एस सी एस टी के लिए, एस सी एस टी के लिए प्रमोशन में आरक्षण लागू हो या ना हो, तो इसके बारे में दोस्तों सुप्रीम कोर्ट में चर्चा चल रही है, है ना। तो जब भी इसके बारे में जो भी आता है, जो भी नोटिफिकेशन आती है, आपको बिल्कुल आ, हमारी वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड हो जाएगी। तो दोस्तों इसी प्रकार की वीडियो और पाने के लिए दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, है ना। और कोई भी दिक्कत हो आप हम बता सकते हैं कि सर आपने इधर गलत बोला, इधर गलत बोला है, तो आप बिल्कुल हमें कमेंट करके बताएं। और जो भी आपको और अदर वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि सर इस बारे में वीडियो बनाएं, है ना। तो कोई भी दिक्कत हो आप हमें बिल्कुल बताएं, बेशक आपको इस हल मिलेगा उस चीज़ का, है ना। तो मिलते हैं इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।